राम राम भाई, GaadiNama के इस ब्लॉग में आपका स्वागत और आज मौजूद है Hero Splendor plus Xtec. आप ये जो गाड़ी देख रहे हो बहुत ही ज़बरदस्त एक्सटेक हाई टेक, ऐसा ही कुछ आप समझ रहे हो, मतलब बहुत ही हाई टेक हो गई है। इस गाड़ी में ये आप जो देख रहे हो ये पर्ल वाइट कलर देखने को मिल जाता है और अगर आप देखोगे बाकी के जो तीन कलर हैं वो भी मिल जाते हैं। कैनवास ब्लैक हो गया, स्पार्कलिंग बेटा ब्लू मिल जाता है, टोर्नाडो ग्रे मिल जाता है और ये तो आप देख ही रहे हो पर्ल वाइट। तो बेसिकली इस मोटरसाइकिल में क्या कुछ खास देखने को मिलता है वो मैं आपको बता दूंगा। और यहाँ पर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम ये नज़र आती है। यहाँ Hero Splendour प्लस देखने को मिल जाता है। ग्राफिक ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। हीरो का ये एम्बलम देखने को मिल जाता है नया थ्री डी में, और यहाँ पर splendor भी आपको थ्री डी में देखने को मिल जाता है। यहाँ पर एक्सटेक लिखा हुआ देखने को मिल जाता है। बहुत ही बढ़िया ग्राफिक, प्रोग्राम्ड फ्यूल इंजेक्शन यहाँ पर देखने को मिल जाता है क्योंकि फ्यूल इंजेक्शन ये इंजन है। और बाकी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। यहाँ पर अब ये वाइट कलर का इंडिकेटर मिल जाता है, जबकि पुरानी वाली स्प्लेंडर प्लस में आपको येलो वाला ही देखने को मिलता था। अंदर बल्ब पता नहीं कौन सा मिलता था यहाँ पर, लेकिन बल्ब येलो मिलता है। और यहाँ पर ये जो आप देख रहे हो बेसिकली मैं बाइक कर लेता हूँ स्टार्ट, और बाइक स्टार्ट करने के लिए ये है इसकी की, जैसे कि नॉर्मल splendor में देखने को मिल जाती है। यहाँ से मैं इस चाबी को लगाता हूँ और यहाँ से मैं कर लेता हूँ स्टार्ट। ये जो स्टार्ट आप आ, कर दी है मैंने बाइक। और यहाँ पर आप देख रहे हो ऊपर की तरफ ये जो एलईडी डीआरएल का ये जो काम कर रही है, यह है हाई इंटेंसिटी पोजीशन लैंप आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर ये मिलता है बल्ब, और यहाँ पर ये इंडिकेटर है, ये भी आपको बल्ब देखने को मिल जाते हैं। ये बेसिकली बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही प्रीमियम नज़र आ रही है। और सबसे खास बात इस बाइक में डिजिटल इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर देखने को मिल जाता है दोस्तों। बहुत ही बढ़िया ये लगता है, बहुत ही प्रीमियम नजर आता है। क्रोम की यहाँ सराउंडिंग आपको मिलती है। यहाँ पर आपको ऑडोमीटर मिल जाता है, स्पीडोमीटर और ये फ्यूल गेज वगैरह देखने को मिलता है अगर आप देखोगे। और यहाँ पर ये देखो I three S का लाइट माल फंक्शन, ये साइड स्टैंड लगा हुआ है, न्यूट्रल, और ये फ्यूल का आपको देखने को मिल जाता है। ये बेसिकली बहुत ही प्रीमियम नजर आ रहा है और इसे आप अपने स्मार्टफोन वगैरह से भी कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से आप मोड वगैरह मिलते हैं, जो मोड वगैरह चेंज कर सकते हैं। दूसरी बड़ी खास बात मैं आपको बता दूं तो यहाँ पर मिलता है यूएसबी पोर्ट, यानी कि आप अपने स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं। और यहाँ अगर आप देखोगे तो ये जो स्विचेस बटन्स वगैरह मिलते हैं ये आपको काफ़ी बढ़िया क्वालिटी के देखने को मिल जाते हैं। ये इससे स्टार्ट होता है, किक स्टार्ट भी आपको हालांकि इसमें मिलती है और ये काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाते हैं। टैंक वही आपको सेम 9.8 लीटर्स का मिल जाता है, एलॉय व्हील मिल जाते हैं, एग्जॉस्ट पर ये क्रोम का ये जो आप देख रहे हो इस्तेमाल कितना बढ़िया लग रहा है। और यहाँ पर आप देखोगे तो ड्रम ब्रेक मिलते हैं, डिस्क ब्रेक कोई भी नहीं है। हालांकि टीवीएस की रेडियन में आपको देखने को मिल जाते हैं ड्रम ब्रेक वगैरह, और ये बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है। सीटों भी सीटें भी कंफर्टेबल है, यहाँ पर स्टिचिंग वगैरह और ये टेक्सचर वगैरह देखने को मिल जाता है प्रीमियम। और यहाँ पर आपको ये कैरियर की जगह मिल जाती है जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। और यहाँ पर आपको लाइट्स वगैरह, ये रिफ्लेक्टर्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। तो एक्सटेक में बेसिकली देखा जाए, मैं तीन चार पॉइंटों पर बात करूंगा। एक तो पहले ये जो कलर है जो आपको मैंने बता ही दिया कितना बढ़िया देखने को मिलता है। दूसरा यहाँ पर ये डिजिटल मीटर मिल जाता है जो कि मैं आपको बता ही दिया सब कुछ इसके बारे में। और तीसरा अगर आप देखोगे तो इसमें दो सेफ्टी फीचर्स देखने को मिलते हैं। एक तो साइड स्टैंड कट ऑफ, यानी कि साइड स्टैंड लगा है तो बाइक स्टार्ट तो हो जाएगी लेकिन गियर पे डालते ही अपने आप बंद हो जाएगी। और दूसरा अगर आप इसमें देखोगे तो मिलता है बैंक एंगल सेंसर, यानी कि ये एक तरीके का ऐसा सेंसर होता है अगर बाई चांस आपके साथ कोई हादसा हो जाता है, बाइक गिर जाती है तो अपने आप ये मोटरसाइकिल बंद हो जाती है। और सबसे ख़ास बात मैं आपको बता दूं, ये जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है डिजिटल वाला, इसमें आपको मिल जाता है रियल टाइम एवरेज, यानी कि आप कौन से गियर पर अगर 50-60 की स्पीड पर चला रहे हो वो तो दिखता ही है, लेकिन उस स्पीड पर कितना माइलेज आपको ये ऑफर कर रही है वो भी आपको देखने को मिल जाता है इस मोटरसाइकिल में, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। आप आराम से 75 से 80 किलोमीटर पर लीटर तक माइलेज हासिल कर सकते हैं। गाड़ी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है। इसमें आपको 97.2 सीसी का इंजन मिलता है जो कि 8 पीएस की पावर और 8.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है। 4 स्पीड ट्रांसमिशन मिलते हैं, गियर कहीं भी अटकते हुए नज़र नहीं आते। काफ़ी बढ़िया गियर बॉक्स आपको इसमें देखने को मिलता है। और जो इंजन है वो इतना ज़्यादा रिफाइंड तो नहीं है, लेकिन रिफाइंड है बी एस फोर के मुकाबले। प्रोग्राम्ड फ्यूल इंजेक्शन इंजन मिलता है जिसके चलते माइलेज भी बढ़िया मिल जाती है। और इस इंजन के साथ खास बात यही है कि आप 50-60 की स्पीड पर दौड़ाते हो तो काफ़ी बढ़िया फ्यूल माइलेज दे देती है। आई थ्री एस इस इंजन के साथ मिलता है, यानी कि आप यहाँ देख रहे हो, यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हो। I three S यानी कि आई का मतलब है आइडल और तीन एस यानी कि स्टार्ट स्टॉप सिस्टम। ये बेसिकली वैसे ही काम करता है जैसे कि आपने गाड़ियों वाड़ियों में देखा होगा और लेटेस्ट मोटरसाइकिल्स में भी आप देख रहे होंगे एक हाइब्रिड तरीके वाला जो काम करता है। एक छोटी सी बैटरी लगी रहती है, उसके चलते ये पूरा मैकेनिज्म इसमें काम करता है। बेसिकली अगर आप इस मोटरसाइकिल को चला रहे हो, न्यूट्रल में डालते हो तो ये अपने आप बंद हो जाएगी, क्लच दबाते ही अपने आप स्टार्ट हो जाएगी। बेसिकली अगर आप देखोगे रेड लाइट वगैरह पे या फिर बहुत ही भीड़ भाड़ वाला इलाका है वहाँ आप चला रहे हो तो वहाँ पर ये काम आती है। और इस मोटरसाइकिल के साथ एक चीज़ और जो मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप देखोगे तो इसकी जो राइड क्वालिटी है बहुत ही बेहतरीन मिलती है। फ्रंट वाले सस्पेंशन बहुत ही सॉफ्ट देखने को मिल जाते हैं, पीछे वाले थोड़े से हार्ड हैं। आप उबड़ खाबड़ सड़कों पे इसे चला सकते हो अगर आप चलाना चाहो। और गांव देहात में तो बहुत ही ज़बरदस्त ये मोटरसाइकिल देखने को मिलती है। हर महीने इसकी लाखों यूनिट्स बिकती हैं। अगर आप देखोगे दो ढाई लाख यूनिट्स हर महीने इस गाड़ी की बेची जाती हैं। अगर आप देखोगे अट्ठाईस साल मार्केट में इस मोटरसाइकिल को हो चुके हैं splendor. देखो सूरत में भले ही इस मोटरसाइकिल के थोड़े बहुत अपडेट हुए हैं, लेकिन सीरत अभी भी वैसी ही है, क्योंकि इस मोटरसाइकिल को जो भी खरीदता है वो सौ नब्बे सौ तो कोई भगाता नहीं है, जाहिर सी बात है, माइलेज ही जाता है, अच्छी खासी मनोवरेबिलिटी मिल जाती है, कहीं से भी इसे निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होती है। और इस मोटरसाइकिल के साथ एक चीज़ और जो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त देखने को मिलती है, बरसात में टायर्स बहुत ही बढ़िया चिपक कर चलते हैं। एक जो कमी है वो यही है कि वाइब्रेशन देखने को मिलता है। अगर आप 80 से ऊपर भगाते हो तो आपके हाथ पैर कांपने लग जाते हैं। बाकी बाइक बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही बढ़िया है, काफ़ी बढ़िया देखने को मिल जाती है। सस्पेंशन आप देख रहे हो कोई भी एडजस्टेबल वगैरह नहीं है, पीछे आगे दोनों के भी कोई भी एडजस्टेबल नहीं है। एलॉय व्हील मिलते हैं, काफ़ी बढ़िया है। टायर का सेक्शन अस्सी सौ और ये अट्ठारह इंच के हैं, आगे पीछे दोनों तरफ सेम टायर देखने को मिल जाते हैं, सीएट के टायर्स हैं। अगर आप देखोगे कुल मिलाकर देखा जाए तो अब ये बाइक पहले से बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम नज़र आती है, बहुत ही हाईटेक हो गई है। सेफ्टी वाइज भी इस बाइक में कई बड़े बदलाव किए गए हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ये मोटरसाइकिल आपको नज़र आती है। डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वगैरह, चौहत्तर हज़ार रुपये इसकी एक्स शोरूम कीमत है, यानी कि आप इस मोटरसाइकिल में बहुत सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं और आप इसे ख़रीद सकते हो, आप बिल्कुल भी निराश नहीं होने वाले। हालांकि डिस्क ब्रेक वगैरह नहीं है, टीवीएस की रेडियन में आपको देखने को मिल जाती है, जो कि मुझे लगता है कि इस बाइक में ज़रूरत भी नहीं है। और यही है इस वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों, अगली वीडियो में फिर मिलेंगे नई व्हीकल के साथ, नई गाड़ी के साथ। आपको तब तक चैनल सब्सक्राइब करने की ज़रूरत है, कर लो भैया, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ।